लॉलीपॉप
क्या करते इसको?
खाते हैं।
दिखाओ खा के खा के दिखाओ। आई कैसी लग रही? अच्छी लग रही?
हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल grahany garden vlogs में। दोस्तों फाइनली वो दिन आ ही गया जिसका हमें बेसब्री से इंतज़ार था। दोस्तों हम लोग साल भर वेट करते हैं इस दिन का, जिसका कि हम लोग बहुत ही खुशी के साथ में इस दिन को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो बस आज अभी हमारे टीटू का जन्मदिन आने वाला है, बस दो ही दिन बचे हैं और उसी की हमें करना है सारी तैयारी। तो वो हमसे थोड़ा दूर रहता है तो इसलिए हमें जाना पड़ेगा वहाँ जहाँ पे बर्थडे सेलिब्रेट हमें करना है। और बहुत बहुत खुश होता है और बहुत याद कर रहा है, क्योंकि उसे पता है कि नानी और नाना जी जब आते हैं तो बहुत सारी खुशियाँ तो साथ में लेकर ही आते हैं, लेकिन ढेर सारे गिफ्ट लेकर आते हैं। और छोटे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है उनके खेल खिलौने में। तो हमने बहुत सारे खिलौने भी खरीदे हैं। दोस्तों जब भी हम लोग कहीं जाएंगे तो हमें पता है कि छोटे बच्चों को खिलौनों का बहुत लगाव रहता है और हमें भी ऐसा लगता है कि ये खिलौना बच्चों को लेना ही चाहिए। तो बस मैंने सारे खिलौने तो ले ही लिए थे, बस अब जाने की हमारी तैयारी चल रही है। तो दोस्तों बहुत लोग कहते हैं कि हाउसवाइफ दिन भर घर में क्या करते रहती है, लेकिन सभी लोग जानते हैं कि हाउसवाइफ घर में रहते हुए भी एक मिनट के लिए खाली नहीं रहती है। खैर अभी तो हमें जाना है, इसलिए मैं ये सारी चीज़ें तैयारी कर रही हूँ। मतलब जैसे साड़ी वगैरह तैयार किया मैंने, प्रेस वगैरह करना है, बहुत सारे काम रहते हैं। अगर हम लोग जब बाहर जाना रहता है तो एक्स्ट्रा काम हमारा बढ़ जाता है। कोई भी हाउसवाइफ हो इतनी बिजी रहती है दिन भर घर में, उसके बावजूद भी अगर कहीं जाना है या कोई फंक्शन है उसके लिए भी वो अपना टाइम निकाल कर मैनेज कर लेती है। आज बस बर्थडे में जाना है, इसके लिए मैंने बहुत उन्हें पसंद है, इसलिए मैंने आज ड्राई फ्रूट्स के लड्डू बनाए हैं। तो ड्राई फ्रूट्स के लड्डू दोस्तों मैंने सारे, मतलब कई बार क्या होता है कि हम लोग हर महीने किराना सामान लेकर आते हैं तो थोड़ी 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 चीज़ें हम लोग जब यूज करते हैं और बच जाती है, बस उन्हीं को सारे चीज़ों को मैंने एक साथ में मिक्स कर लिया है, मतलब दरदरा सा बारीक कर लिया है। जो ड्राई फ्रूट्स हमें भून कर रेडी करना था तो वो सारे भून कर मैंने रेडी करके शक्कर वगैरह पीस कर इसी में मिक्स कर दिया है। आप लोगों से तो मैंने शेयर किया ही था इसके पहले भी कि लड्डू हमारे कैसे बनते हैं, बहुत ही आसान तरीके से, जिसमें कि हम लोग हाथ वगैरह जलने का कोई भी डर नहीं रहता। तो बस उसी प्रकार से मैं आज ये सारे लड्डू तैयार कर रही हूँ और बहुत शौक़ है उसे लड्डू क्या हर चीज़ खाने का शौक़ है, इसलिए हर चीज़ उसके लिए हम लोग लेकर जाते हैं। क्योंकि सबसे पहले बच्चे हो या फिर बड़े हो, अगर मायके से अगर कोई आए हैं तो सबकी आस लगी रहती है। दोस्तों बेटी की तो रहती रहती है, लेकिन दामाद की भी बहुत आस लगी रहती है कि मम्मी पापा आएंगे तो कुछ ना कुछ तो लेकर आएंगे ही। यही सोचकर मैंने सोचा कि चलो आज मैं लड्डू बना ही लेती हूँ, क्योंकि बहुत दिनों से मेरे ड्राई फ्रूट्स रखे थे, सोच रही थी कि आज बनाऊंगी कल बनाऊंगी, लेकिन जब समय आता है तभी होता है। तो बस आज हमारा ये समय आ चुका है। तो मैंने यहाँ ड्राई फ्रूट्स के लड्डू बना लिए हैं और शक्कर को पीस कर इसका पाउडर बनाकर इसको कोटेड कर दिया है, तो और भी सुंदर दिख रहा है। ये समझ में ही नहीं आ रहा है कि ये ड्राई फ्रूट्स के लड्डू है या फिर और किसी चीज़ के। और अभी वैसे भी ठंडी का मौसम चल रहा है, तो ठंडी के मौसम में ड्राई फ्रूट्स के लड्डू कहो या फिर कोई भी चीज़ अगर हम लोग बनाते हैं तो हमारे सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। और ये सारी चीज़ों का ध्यान तो एक हाउस वाइफ बखूबी तरह से निभाती है। तो चलिए हमारे सारी तैयारी तो लगभग यहाँ हो ही चुकी है। और ये देखिए आप, हमने कितने सारे खिलौने लगभग मान के चलिए कि छः महीना हो गया होगा जब भी हम लोग कोई ऐसा मेला लगता है या फिर कोई ऐसे दुकान वगैरह चले जाते हैं, वहाँ ऐसी चीज़ दिखती है कि यार ये छोटे से नाती के लिए हमें लेना चाहिए। तो बस हमने सारी खरीदी यहाँ करके रख ली थी पहले ही और आज इसकी पूरी पैकिंग कर ली है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा मेरा ब्लॉग था, हो आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और मिलते हैं अगले न्यू ब्लॉग।